दोस्तों ये बात आप जानती हो कि पोंगल और मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर कल साउथ इंडस्ट्री की तीन बड़ी बड़ी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अपना किस्मत आजमाने के लिए आने वाली हैं। तो भाई ये तीन फिल्में कौन सी हैं? तो भैया सुपरस्टार महेश बाबू की आने वाली much awaited film Gantur Kaaram, जो कि भाई केवल एक लैंग्वेज में ही सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है। उसके बाद भैया जो दूसरी फिल्म है वो फिल्म है भाई नेशनल अवार्ड विनर यानी कि धनुष की आने वाली much awaited film Captain Miller, जो कि भाई मल्टी लैंग्वेज में सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है, यानी कि भैया ये फिल्म हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज होगी। और उसके बाद भाई तेजा सज्जा, जो कि भैया सुपर हीरो के अवतार में कल सिनेमा घरों में एंट्री मारेंगे अपनी आने वाली फिल्म हनुमान के माध्यम से, जो कि भाई मल्टी लैंग्वेज के माध्यम से ही सिनेमा घरों में रिलीज की जाएगी। और भाई ये फिल्म भी हिंदी लैंग्वेज में रिलीज होगी। तो भाई कल इन तीनों फिल्मों का बॉक्स ऑफिस पर है पहला दिन। तो भाई पहले दिन के लिए इन तीनों फिल्मों को अब तक बॉक्स ऑफिस से कितने का एडवांस बुकिंग मिल चुका है, चलिए इस बात की जानकारी मैं आप लोगों के सामने फटाफट रख देता हूं, जिसको सुनकर आप अंदाजा लगा सकते हो कि भैया पहले दिन कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाई के मामले में बाजी मार रही है। तो भाई हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहले उस फिल्म से जिसको अभी तक एडवांस बुकिंग कम मिला है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों अभी जिस फिल्म का नाम मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूं, उस फिल्म को लेकर मैं ये बात आप लोगों से जरूर कहूंगा कि भैया भले ही अभी इस फिल्म को कम एडवांस बुकिंग मिला है, लेकिन आप देखना कल के बाद ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त जंप हासिल करने वाली है। और भाई हो सकता है कि दूसरे और तीसरे शो से ये फिल्म जंप मारना शुरू कर देगी कमाई के मामले में। तो भाई ये फिल्म है कौन सी? भैया तेजा सज्जा की आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि हनुमान, जिसको लेकर ये जानकारी हम लोगों के सामने आई है कि भैया इस फिल्म के तेलुगु लैंग्वेज में अभी तक जो पूरे इंडिया में टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या केवल 84,962 है, यानी कि चौरासी हजार नौ सौ बासठ टिकट ही अभी तक इस फिल्म के पूरे इंडिया में बिके हैं, जिसकी वजह से इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज में one crore thirty six lakh forty six thousand seven hundred sixty two का ही एडवांस बुकिंग मिला है, यानी कि एक करोड़ छत्तीस लाख छियालीस हजार सात सौ बासठ का एडवांस बुकिंग इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज में मिला है। उसके बाद भैया इस फिल्म के तमिल लैंग्वेज में जो पूरे इंडिया से अभी तक टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 850, जिसकी मदद से इस फिल्म को 89,574 का एडवांस बुकिंग मिला है, यानी कि भैया नवासी हजार पांच सौ चौहत्तर का एडवांस बुकिंग अभी तक इस फिल्म को तमिल लैंग्वेज में मिला है। Then उसके बाद भैया इस फिल्म के कन्नड़ा लैंग्वेज में अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 76, जिसकी मदद से इस फिल्म को 14,700 का एडवांस बुकिंग अभी तक पूरे इंडिया में कन्नड़ा लैंग्वेज में मिला है। उसके बाद भैया इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आई है कि भैया मलयालम लैंग्वेज में इस फिल्म को अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 51, जिसकी मदद से इस फिल्म को 10,800 840 का एडवांस बुकिंग मलयालम लैंग्वेज में मिला है। उसके बाद भैया इस फिल्म को अभी हिंदी लैंग्वेज में जिस तरह का एडवांस बुकिंग मिल रहा है ना मेरे भाई, उसी को देखने के बाद मैं आप लोगों से ये बात कह रहा हूं कि भैया कल ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही जबरदस्त जंप लेने वाली है कमाई के मामले में। यानी कि भैया इस फिल्म के भैया हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिके हैं मेरे भाई उसकी संख्या है 49,952, जिसकी मदद से इस फिल्म को 79 लाख 7,792 का एडवांस बुकिंग मिल चुका है। यानी कि भैया इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आई है कि भैया इस फिल्म के अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है 1,35,891, जिसकी मदद से इस फिल्म को two crore sixteen lakh sixty nine thousand six hundred seventy का एडवांस बुकिंग पूरे इंडिया से मिल चुका है। और भाई आप लोग ये बात अभी से ही लिख कर रख लो कि भैया ये फिल्म हिंदी बेल्ट में बहुत ही जबरदस्त कलेक्शन करने वाली है। उसके बाद भैया जिस फिल्म को कल बेहतरीन एडवांस बुकिंग मिला है भाई हनुमान से, तो भैया वो फिल्म है धनुष की आने वाली much awaited film Captain Miller, जिसको लेकर यह जानकारी हम लोग के सामने आई है कि भैया इस फिल्म के अभी तक तमिल लैंग्वेज में जो पूरे इंडिया में टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है one lakh seventy nine thousand seven hundred fifty eight, जिसकी मदद से इस फिल्म को two crore eighty three lakh seventy thousand three hundred sixty two का एडवांस बुकिंग मिल चुका है। उसके बाद भैया इस फिल्म के कन्नड़ा लैंग्वेज के माध्यम से अभी तक पूरे इंडिया में टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है 2189, जिसकी मदद से इस फिल्म को two lakh fifty six thousand two hundred forty का एडवांस बुकिंग कन्नड़ा लैंग्वेज में भी मिल चुका है। उसके बाद भैया इस फिल्म के हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से जो टिकट बिके हैं कल के लिए उसकी संख्या है 15,401, जिसकी मदद से इस फिल्म को twenty three lakh eighty thousand six hundred fifty nine का एडवांस बुकिंग भैया हिंदी लैंग्वेज में मिला है। और उसके बाद भैया इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आई है कि इस फिल्म के तमिल आईमैक्स 2D version के माध्यम से जो कल टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 5127, जिसकी मदद से इस फिल्म को twenty one lakh two thousand four hundred seventy three का एडवांस बुकिंग मिल रहा है। और उसके बाद भैया इस फिल्म के हिंदी आईमैक्स 2D version के माध्यम से जो कल के लिए टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 527, जिसकी मदद से इस फिल्म को two lakh twenty five thousand eight hundred fifty का एडवांस बुकिंग मिल रहा है हिंदी आईमैक्स 2D version के माध्यम से। यानी कि इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोग के सामने आई है कि भैया इस फिल्म के सभी वर्जनों के माध्यम से जो कल के लिए टिकट बिके हैं उसकी संख्या है 2,03,002, जिसकी मदद से इस फिल्म को three crore thirty three lakh thirty five thousand five hundred eighty five का एडवांस बुकिंग अभी तक पूरे इंडिया से मिल चुका है। यानी कि भैया कैप्टन मिलर जो है वो अभी आगे है एडवांस बुकिंग की रेस में हनुमान से। अब भाई इन दोनों फिल्मों से अभी जो फिल्म आगे है ना कमाई के मामले में एडवांस बुकिंग में, भाई वो फिल्म केवल एक लैंग्वेज के माध्यम से कल सिनेमा घरों में रिलीज की जा रही है, यानी कि भैया तेलुगु लैंग्वेज के माध्यम से, यानी भैया महेश बाबू की आने वाली much awaited film Gantur Kaaram, जिसको लेकर यह जानकारी हम लोग के सामने आई है कि भैया इस फिल्म के तेलुगु टू डी वर्जन के माध्यम से अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है टेन लाख फिफ्टीन थाउजेंड सेवेंटी। और भाई इतने सारे टिकटों को बेचने के बाद भैया Gantur Kaaram को अभी तक पूरे इंडिया से जो एडवांस बुकिंग मिला है केवल तेलुगु लैंग्वेज में, वो आंकड़ा है twenty two crore seventy one lakh sixty eight thousand nine hundred ninety seven का। यानी कि भैया इसी बात से आप अंदाजा लगा लो महेश बाबू को लेकर कि भाई उनका क्रेज उनके चाहने वालों के बीच में कितना स्ट्रांग है मेरे भाई। यानी कि भैया एक लैंग्वेज के माध्यम से सिनेमा घरों में रिलीज हो रही महेश बाबू की ये फिल्म कमाई के मामले में झंडे गाड़ रही है मेरे भाई। तो दोस्तों वाकई में इन तीनों फिल्मों के बीच में कल बॉक्स ऑफिस पर होने वाला है महामुकाबला। और भाई इन तीनों फिल्मों से मुकाबला करने के लिए बॉलीवुड की कल एक ही फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है जिसका नाम है मैरी क्रिसमस। यानी कि भैया विजय सेतुपति की आने वाली मच अवेटेड फिल्म जिसमें भैया कटरीना कैफ नजर आने वाली है। और भाई इस फिल्म को डायरेक्ट किए हैं वो डायरेक्टर जिनकी फिल्मों को देखना पूरा इंडिया पसंद करता है, यानी कि भैया श्री राम राघवन। यानी कि भाई श्री राम राघवन अपने डायरेक्शन के माध्यम से, अपने कॉन्सेप्ट के माध्यम से हमेशा ऑडियंस को पकड़ने में कामयाब रहे हैं। और भाई उनको लेकर ये बात कही जाती है कि भैया उनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर आकर धड़ाम से सुपर डुपर हिट नहीं होती है, धीरे धीरे सुपर डुपर हिट होती है। यानी कि भैया उनकी फिल्मों को लेकर माउथ पब्लिसिटी इतनी स्ट्रांग होती है कि दर्शक खुद ब खुद ये बात कहते हैं कि भाई श्री राम राघवन का कोई जवाब नहीं है। लेकिन भाई ये फिल्म फंस चुकी है इन तीन बड़ी फिल्मों के बीच में, तो भैया इन तीनों फिल्मों से ये फिल्म आगे कैसे निकलेगी इसका जवाब तो मेरे पास भी नहीं है। और ना भैया इस फिल्म का एडवांस बुकिंग कलेक्शन रिपोर्ट हम लोग के सामने आ रहा है कि भैया इस फिल्म को अभी तक पूरे इंडिया से कितने का एडवांस बुकिंग मिला है। यानी कि भैया इस फिल्म के लिए थोड़ा सा डरने वाला मूवमेंट बन चुका है इन फिल्मों की वजह से। तो बॉलीवुड से जुड़े और साउथ इंडस्ट्री से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जोर दबाइएगा।